हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज एक बार फिर से मेरे इस ब्लॉग में। दोस्तों दो हज़ार अठारह में एक वैकेंसी आई थी यूपी पुलिस की, जिसमें से मेरा चयन हुआ था यूपीपीएसी में। तो काफ़ी इंतज़ार के बाद, लगभग तीन साल इंतज़ार करने के बाद आ, वो दिन आ ही गया। यानी आज सोलह अगस्त है और कल सत्रह अगस्त को मेरा medical है। और medical के बाद मतलब कि नौकरी पक्की है, अगर medical अगर medical क्लियर हो जाता है तो। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि medical में कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहता है, क्या होता है क्या नहीं होता है। तो जिससे कुछ यादें बन जाएंगी, आगे कभी देख सकेंगे। और तो मेरा medical है fatehpur में, मैं हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करता हूँ। तो हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट वालों को fatehpur वहीं अलॉट की गई थी, तो वहाँ पर कल मेरा medical है। आज सोलह अगस्त, यानी कि आज मुझे निकलना पड़ेगा। सुबह सात बजे से रिपोर्टिंग टाइम है, सुबह रिस्क नहीं ले सकते। तो बस थोड़ी देर बाद मैं निकलने वाला हूँ, लगभग अभी बारह बज रहे हैं, फिर इसके बाद निकलते हैं। तो मैं आपको पूरा बताने वाला हूँ कि कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहता है, क्या क्या चेक होता है और क्या रिज़ल्ट आता है, medical क्लियर और प्री medical. तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक, काफ़ी अच्छा वीडियो बनने वाला है ये। तो कल के लिए थोड़ी पैकिंग कर लेते हैं। ये मैंने कुछ कपड़े रखे हैं, एक टी शर्ट और एक ये लोअर, साथ में एक टॉवल, और ये मेरे सभी डॉक्यूमेंट्स, क्योंकि करेक्टर वेरिफिकेशन भी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी होगा, और थोड़ी बिस्किट्स रास्ते के लिए। चलिए तो चलते हैं एक नई यात्रा पे। कानपुर का मेजर सलमान बस स्टैंड, जिसे सामान्यतः झकरकटी के नाम से जाना जाता है। यूपी का काफ़ी बड़ा बस अड्डा है। ढूंढ रहा हूँ fatehpur के लिए बस, पता नहीं कहाँ खड़ी है, शायद प्लेटफॉर्म नंबर सिक्स पर है, देखते हैं।
आखिरकार एक लंबे थकान भरे सफ़र के बाद मैं fatehpur पहुंच ही गया। अब तलाश है एक कमरे की जिसमें मैं रात गुजार सकूं। काफ़ी ढूंढने के बाद आखिरकार एक रूम मिल ही गया और ये कुछ सीन मेरे रूम के बाहर का। तो अभी बज रहे हैं सुबह के साढ़े सात और सभी की एंट्री वाहिनी में हो चुकी है। सभी अपने सीरियल नंबर के अकॉर्डिंग बैठे हैं और अपने डॉक्यूमेंट्स अरेंज कर रहे हैं। सभी के चेहरे पर एक डर, सहमे हुए हैं सभी, नर्वस हैं काफ़ी लोग, क्योंकि आज का दिन काफ़ी महत्वपूर्ण है सभी के लिए। सभी के medical कंप्लीट हो चुके हैं, अब रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं सभी लोग। ये हमारे डॉक्टर मैडम हैं, इन्होंने ही I check की थी, आई डॉक्टर हैं ये। जो भी लोग medical फिट हुए हैं उनसे ये कैरेक्टर वेरिफिकेशन के लिए फॉर्म भराया जा रहा है।
आज के इस medical में हमारे कितने चालीस चालीस लोग आए थे, जिसमें से सैंतीस लोग पास हुए और तीन लोग को री medical मिल गया है।
सैंतीस हुए हैं भैया, ठीक है,
और आपको मेरी खुशी देख के पता चल ही रहा होगा कि हमारा हमारा medical क्लियर हो गया है।
दिक्कत नहीं लेना है, दिक्कत नहीं लेना है, सबका हो जाएगा,
और ये सब हमारे दोस्त लोग।
सबका हो जाएगा। रुपयों का लेन देन नहीं करना है,
तो सुबह जब आपकी एंट्री होती है तो पहले आपको बैठाया जाएगा लाइन से, फिर इसके बाद आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए, फिर इसके बाद जैसे ही डॉक्टर्स का पैनल आता है आपको medical के लिए अंदर बुलाया जाएगा एक एक करके। स्टाफ बहुत सपोर्टिव है, सभी लोग बहुत सपोर्ट करेंगे, जितने से ज़्यादा जितने आपको सपोर्ट हो सकता है उतना ज़्यादा लोग करते हैं। और किसी भी तरह के आप लेन देन में ना पड़ें।
रुपयों के चक्कर में नहीं।
यहाँ पे जो हमारे सी ओ साहब थे, यहाँ के सेना नायक साहब, उन्होंने भी सतर्क किया सभी को कि बाहर बहुत लोग ऐसे घूमते रहते हैं जो आपको इस तरह का लालच देंगे, लेकिन किसी भी आपको किसी के भी चक्कर में नहीं पड़ना है। और आप अगर फिट हैं तो फिट किए जाएंगे, किसी के साथ कोई गलत नहीं होगा। और आज हमारे चालीस लोग आए थे, जिसमें से बांदा के पैंतीस लोग करीब थे और पाँच हमीरपुर के थे, जिनमें से मैं भी था। तो सैंतीस लोग करीब पास हुए हैं हमारे और तीन लोग को री medical मिला है। मतलब उनकी अब उच्च स्तरीय थोड़ी उच्च स्तर पर जांच होगी उनकी, और उम्मीद है कि वो लोग भी पास होकर आएंगे।
वो लोग भी पास हो जाएंगे आराम से।
कुछ इस तरह का अभी माहौल। अभी ये कैरेक्टर कैरेक्टर सर्टिफिकेशन का फॉर्म भराया गया है।
यहाँ पीछे का माहौल ले लो यार
ये रिपोर्ट घर जाती है जिला मुख्यालय पे और एक पुलिस मुख्यालय पे जाएगी कैरेक्टर वेरिफिकेशन के लिए।
भाई, पीछे का माहौल ले लो यार थोड़ा, हम लोग भी आ गए।
और कुछ ही देर बाद हमारी फिट अनफिट की रिजल्ट आने वाली है, लेकिन पता तो पहले चल ही गया है कि हम लोग सभी फिट हो चुके हैं।
ये फॉर्म भरा है तो भैया फिट ही हो गए।
सभी खुशी का ठिकाना नहीं है, सभी को एक नौकरी आज से पक्की होने जा रही है। <laughs> लोगों की बेरोजगारी खत्म होगी कुछ। ये हमारे राजकरण भाई, ये
अब हो गए भैया हम सरकार। नाम है कौशल राजपूत।
कौशल राजपूत, ये हमारे भैया और हमारे ये बांदा के भाई लोग सभी।
और हम कपिल कुमार। हो गया यार। सब लोग संपर्क में रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं है।
ये हमारे medical स्टाफ के मेंबर्स हैं, बहुत ही सपोर्टिव हैं।
हो गए बेरोजगार नहीं रह गए, नहीं नहीं बेरोजगार नहीं रह गए
ये कुछ बारह वाहिनी fatehpur का दृश्य है कुछ ये।
अभी नहीं।
यहाँ पे बहुत अच्छे इसको सजाया गया है, ऐसे ही पेड़ पेड़ मिलेंगे। medical कंप्लीट, चल रहा है घर की ओर। चलिए, एक नौकरी पक्की हो गई अपनी, दूसरे के लिए ट्राई करते हैं।
चलिए भैया यहाँ तो समझेगा हम काबिल।